हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों, अगर आप भी Nifty Bank के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग Nifty Bank को प्रेडिक्ट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें करते होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में आपको कुछ ऐसा मेथड बताने वाला हूं जिससे आप Nifty Bank को आसानी से प्रेडिक्ट कर सकते हैं और एक्यूरेसी भी इसकी बहुत ज़्यादा हाई रहेगी। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कैसे Nifty Bank को प्रेडिक्ट कर सकते हैं तो आज का ये वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, कहीं पर भी स्किप मत करिएगा। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इधर-उधर की बातें नहीं करेंगे, जो काम की बातें हैं सिर्फ वही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले अगर आप Nifty Bank के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आपको ये समझना होगा कि Nifty Bank जो इंडाइसेस है वो किन-किन बैंकों से मिलकर के बना हुआ है, यानी कि कौन-कौन से बैंक यहाँ पर इंक्लूडेड हैं। तो इनमें बहुत सारे बैंकिंग सेक्टर्स इंक्लूड हैं, बहुत सारे बैंक्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं Nifty Bank के साथ में। लेकिन Nifty Bank के अंदर हाई वेटेज कौन-कौन से बैंक रखते हैं, मतलब हाई वेटेज का मतलब ये है कि किनका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है Nifty Bank के अंदर, ये चीज़ हम लोगों को समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज के इस वीडियो में आपको सबसे पहले ये बताता हूँ कि कौन-कौन से बैंक हैं जो Nifty Bank के अंदर हाई वेटेज रखते हैं। तो सबसे पहला नाम आता है H D F C bank. H D F C bank का जो वेटेज है वो 28-29% का है लगभग। आप यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं, मैं इसको यहाँ पर लगा दूंगा जिससे आप क्लियरली अच्छे समझ पाएंगे और इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो सबसे पहला नाम आता है एच डी एफ सी, यानी कि 28 से 29% इसका वेटेज है Nifty Bank के अंदर। ये वेटेज थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है समय के साथ साथ, जैसे जैसे मार्केट चलता जाता है कभी-कभी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन जो पहला नंबर है वो तो रहेगा ही रहेगा, है ना। हालांकि ये चेंज हो सकते हैं फ्यूचर में कभी भी, बट अभी फिलहाल 28 से 30% के आसपास एच डी एफ सी का जो वेटेज है वो है। तो अगर एच डी एफ सी जिस तरफ मूव करता है तो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं कि Nifty Bank भी उसी तरफ मूव करेगा। साथ ही साथ आप और भी जो शेयर्स हैं उनको भी कंपेयर कर सकते हैं, उनको भी साथ में आप चार्ट में देख सकते हैं। मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि कैसे आपको चार्ट मेंशन करना है, एक साथ आप एक स्क्रीन पर बहुत सारे चार्ट को कैसे आप देख सकते हैं। सेकेंड आता है आईसीआईसीआई बैंक, जिसका 24% वेटेज है, यानी कि अगर एच डी एफ सी और आईसीआईसीआई बैंक जिस तरफ मूव करेगा लगभग Nifty Bank उसी तरफ मूव करने वाला है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, मतलब इन चार्ट को आपको देखना है कि Nifty Bank के अंदर आईसीआईसीआई बैंक और एच डी एफ सी बैंक किस तरफ मूव कर रहा है। साथ ही साथ आप कोटक बैंक को भी देख सकते हैं, जो कि कोटक महिंद्रा बैंक के आप वेटेज देख सकते हैं 10 से 11% के आसपास है। एक्सिस बैंक है 9-10%, स्टेट बैंक है एस बी I N 9-10% के आसपास, इंडसइंड बैंक है और बैंक ऑफ बड़ौदा, इन सब का कम कम है 2-2 3-3%, तो इन सब से बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर इन सारे बैंक्स जिस तरफ मूव कर रहे हैं तो मार्केट भी डेफिनेटली उसी तरफ मूव करने वाला है। यहाँ पर बहुत सारे नाम आपको देखने को मिल रहे हैं, AU small finance bank, federal bank, Bandhan bank, इनके अलावा भी और कुछ बैंकें हैं जैसे कि आईडीएफसी बैंक हो गया, पीएनबी बैंक हो गया, तो ये बैंक्स भी हैं लेकिन इनका वेटेज बहुत ज़्यादा कम है, मतलब 0.9, 0.4, तो ऐसा है वेटेज है, ठीक है। तो जो हाई वेटेज है उनको हम लोगों को ट्रैक करना होगा। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर चार्ट ओपन करके रखा हुआ हूँ। सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, देखिए निफ्ट अगर आप ट्रेडिंग व्यू सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं तो ट्रेडिंग व्यू के अंदर क्या होगा, अगर आप यहाँ पर आते हैं और multiple charts को देखने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आपको प्रीमियम मांगेगा, ठीक है। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे चार्ट हैं, इवन आप चार आठ ठो स्टॉक्स का चार्ट एक साथ एक स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास बड़ा स्क्रीन है तो डेफिनेटली आपके यूज़ का बहुत अच्छे से होने वाला है। यहाँ पर आप देखिए दो स्क्रीन भी लगा सकते हैं, ऐसे भी लगा सकते हैं, तीन स्क्रीन भी लगा सकते हैं, चार स्क्रीन वाले भी है, पाँच स्क्रीन, आप कितने भी लगा सकते हैं। मैक्सिमम आपको चार लगाना चाहिए, चार में अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाता है। जो हाई वेटेज रखते हैं उनको आपको ट्रैक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर चार पर क्लिक कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों को यहाँ पर प्रीमियम प्लान लेने के लिए बोल रहा है, या फिर आप तीस दिन का फ्री ट्रायल भी यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं इसको यूज़ नहीं करना चाहता हूँ तो मैं और कौन सा ऑप्शन है मेरे पास, यहाँ पर देखिए मैं ज़ेरोधा एप्लीकेशन के ऊपर तो मेरा डीमेट अकाउंट ऑलरेडी है। मैं यहाँ पर सारी चीज़ें रिफ्रेश कर लेता हूँ पहले, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़ेरोधा के अंदर ये चार्ट ओपन है, ये चार्ट चल रहा है, ठीक है। अब निफ्ट, Nifty Bank किस तरफ जा रहा है, अभी ऊपर की तरफ जा रहा है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि Nifty Bank के अंदर जितने भी बैंक हैं, जो बड़े-बड़े बैंक हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एच डी एफ सी बैंक है, ये किस तरफ मूव कर रहा है, ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, क्लियर। ये आई सी आई सी आई बैंक किधर मूव कर रहा है, यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी ग्रीन कैंडल बना रहा है। ये कोटक महिंद्रा बैंक ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है, और एस बी I N मतलब स्टेट बैंक इंडिया ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है। मतलब सारे बैंक्स क्या कर रहे हैं, ऊपर की तरफ जा रहे हैं। तो डेफिनेटली हमारा जो Nifty Bank है वो भी ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको देखना है। अब आप बोलेंगे कि इसको कैसे लगाना है, इस चार्ट को कैसे ओपन करना है, तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर सेटिंग्स के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टू चार्ट्स, फोर चार्ट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप दो चार्ट देखना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चार्ट चार्ट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए चारों के यहाँ पर नाम डालने के ऑप्शंस आ गए हैं। तो अब आपको क्या करना है, चार्ट नंबर वन पर आपको यहाँ पर डाल देना है H D F C, H D F C bank यहाँ पर देख सकते हैं एन एस ई का आ गया है, इसको हम लोग क्लिक कर लेंगे। आई सी आई सी आई बैंक डाल दिए, ठीक है, ये वाला को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर थर्ड चार्ट पर क्या करना है, कोटक बैंक डाल देना है, कोटक आ गया। इसके बाद फोर्थ नंबर में आपको क्या करना है, एस बी आई या फिर एक्सिस को भी ले सकते हैं जिसका हाई वेटेज रहेगा, ठीक है। तो एक्सिस को मैं डाल देता हूँ, एक्सिस बैंक, ये आ गया हमारे सामने। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, डन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप डन पर क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाएगा नया टैब के अंदर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे बैंक्स के जो चार्ट हैं वो आपके सामने यहाँ पर चारों स्क्रीन शो कर रहे हैं। अब आप इन सबको ट्रैक कर सकते हैं, आसानी से देख सकते हैं कि मार्केट में किस तरफ मूव कर रहा है, ये बैंक्स किस तरफ जा रहे हैं। अभी आप यहाँ पर देखिए H D F C bank high, मतलब यहाँ ऊपर की तरफ बहुत तेज़ी से जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा जो सेकेंड नंबर पर आता है आई सी आई सी आई बैंक, ये भी ऊपर की तरफ ही जा रहा है।
तीसरा आता है कोटक महिंद्रा बैंक, ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। चौथा क्या है, एक्सिस बैंक, ये भी बहुत तेज़ी से बड़ा बड़ा कैंडल बना करके ऊपर की तरफ जा रहा है। तो डेफिनेटली हमारा जो Nifty Bank है वो भी हमारा यहाँ पर ऊपर की तरफ जा रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। क्लियर। आप ट्रेडिंग व्यू का भी यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पर प्रीमियम प्लान मांगता है और यहाँ पर आप आठ चार्ट तक यूज़ कर सकते हैं, मतलब आठ स्टॉक्स को यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं एक साथ। बट अगर स्क्रीन आपका छोटा है तो डेफिनेटली ये काम का नहीं है, क्योंकि बहुत छोटा छोटा दिखाई देगा तो आपको समझ में भी नहीं आने वाला है। तो इस तरह से आप हाई वेटेज जो शेयर हैं उनको ट्रैक करके आप ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि Nifty Bank या फिर निफ्टी फिफ्टी के ऊपर भी मैं एक वीडियो ला सकता हूं, अगर आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो, कि कौन-कौन से हाई वेटेज रखते हैं, कौन-कौन से शेयर्स हैं जिनको हमको ट्रैक करना होता है। फिलहाल Nifty Bank के अंदर बहुत सारे लोग ट्रेड करते हैं, आप भी करते होंगे। तो अगर आप Nifty Bank को ट्रैक करना चाहते हैं तो इस मेथड का यूज़ करके आप Nifty Bank को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छे से क्लियरली समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक करके मेरा उत्साह जरूर बढ़ाएगा, ताकि मैं आप सभी के लिए इसी तरह के और भी नॉलेजेबल वीडियोस लेकर के आता रहूँ। एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस को मिस ना कर सकें। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।